सब्सक्राइब नाओ और प्रेस्ट बेल आइकिन नेवर मिस अपडेट देखिए आज हम बगार है पास्ट पाटिसिपल से कब्रियो करके एक सेम्पल सेंटेंस बनाना तो अगर पास्ट पाटिसिपल का प्रेव करके एक सेम्पल अगर बनाना है तो उसके पहिचान क्या है तो जिससे हमने पहिचान लिखा है पाहिए वाक का आपजेक्ट जो है वो दूसरे वाक में करता के रूम में आया हूँ पहली बाद दूसरी बात है कि दूसरा वाक पैसी वाइस में हो और तीसरी बात क्या है कि दूसरे वाक में पहले वाक के आपजेक्ट की ही चर्चा हुई हो यहीं कहने का मतलब जैसे माल लीजिए दो सेंटेंस हमें दिया गया है दोनों सेंटेंस को जोड़कर हमें एक सेंपल सेंटेंस बनाना है तो रहा है सिर्थ कैक्या ज wildlife उभी पास्ट पार्टिसंपर सेंटेंस के प्रयोग से हमें एक सेंपल सेंटेंस बनाना cinco तो कैसे हम जानें कि इन दोनों कर अच्यों को अच्छर पार्टिसिपर से जोड़कर हैं सेंपल सेंटेंस बनाना है उसके पहचान की क्या जो पहले वाग की का अबजेक्ट है क्या वो दूसरे वाग में सब्जेक्ट के रूम में आया है दूसरी बात यह है क्या जो दूसरा वाग्य है वो 25 वाइस में है अग तीसरा देखेंगे क्या जो दूसरा वाग्य है उसमें जो है जो चर्चा हुई है क्या पहले वागि के आपजिम्द की ही चर्चा हुई है NBC अगर ये तीनों सर्द अगर पुरा है उसको हम क्या करते हैं पास्ट पार्टिसिपल से जोड़कर हम एक सेंपल सेंटेंस बनाते हैं आईए हम आपको इजांपर से समझाते हैं जैसे नंबर एक हैं नंबर एक आई फाउंड आई फाउंड ये आई फाउंड ये पिन अब दूसरा है इसी को हमें बनाना है क्या एक सेंपल सेंटेंस अब इन ही दोनों वाक्यों को जोड़कर हमें एक सेंपल सेंटेंस बनाना है तो अब यह देखना है क्या इन दोनों वाक्यों को हम पास पार्टिसिपल का प्रिव करके एक सेंपल सेंटेंस बना सकते हैं अब यह देखना है अब देखिए क्या यहीं कि इसमें लिखा पहले वाक्यों का आपजेक्ट जो है वह दूसरे वाक्यों में करता के रूम में आया है तो पहले वाक्यों का आपजेक्ट क्या है अब देखिए क्या यह जो है दूसरे वाक्यों में करता के रूम में आया है इट माणिया यह यह उख्ण है आई था यह फाउंड यह पिल मैंने यह पिल पाया इट माणिया वाज माझे वाजलास हो गयी थी मतला मैंनी यह पिल पाया यह खो गया था क्या यांत हो गया था यांत मतल्ट यही पिल यही पिल जो है इसारा कर रहा है यई यही पिल जो है यही दूसरे वाज में सब्ज़ेट बन करके सब्जेट के रूप में आया है तो ये नहीं आप यह पता चल गया है एक पहले वात में जो आपजेक्त है वह दूसरे में सब् Island के रुमें sobie अब दूसरी बाद क्या है कि दूसरा वाट निया है याप देखेंगे दूसरा वाट जो एसप वाइस में है किसे हम ने है इसकी आगे अगर क्रियक ठट लिखा है तो हम समय देंगे कि पैसिग वाइस में है लॉस्ट यह जो है यह क्रियक ठट भार्म है तो यह नहीं कि आप देखिए यहां वाज के आगे इसके इसके तो यह फारण की इसका मड़ल यह एक हैं अब तीसरी भात क्या है पिसरी बात है तीशकी यह tycker है जो दूसरे वात में पहले वाग सुना की ही चर्चा हुई है अब यह फारे वाग समझ दिके ए-स ने किके विसले वारती चाह狼ाई है मकरब भॉआलर्श में किया देट कि ऊज़ा भॉज हूं हमसुक थो गया था क्या हो देन उसी पीर की जढ़ा है यह कहने किरी यह पहले के प technician स्विया क्या प्रोपे रखना वह यह पिर इसका मतलब दूसरे वाग्य में यह पहले वाग्य के आपज़क्ट की ही चार्चा हुई है इसलिए हम इसको पास्ट पार्टिसिपल का प्रियों करके एक सेंटेंस बनाएंगे कैसे यहीं की सेंपल सेंटेंस यह सेंपल सेंटेंस बनाते गए यहीं कहने का मतलब आईसे वाग्य रहे यहीं कि अगर कुछा याज उसरे वाग्य में है वाज लास्ट हो गया तो क्या हो गया था एक पर यह जिसकी जाचा कर रही है मतलब कर रहा इसमें इन्हीं लास्ट लास्ट मनें खो गया था तो क्या खो गया था एक पेल तो जो खो गया है उसी के बगर में जाकर कि यह बैठ जाएगा मतलब कि यहां लास्ट मीन्स खोना है तो जो खो गया है वह उसी के बगर में बैठेगा तो यह हुझे आई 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 फाउंद एक यह तो यह स्की लास्ट पेल कि यह लास्ट मीन्स होता है भोना अब रिख हो गया था वंगों इस लास्ट जो खो गया था यह लेग लेगें यही हमारा पास्टेशेंवर आपने उपर कर के की पर मारा सेंटियंस यह निए सेम्पल सेंटेस बढ़ गया तो आई पाउंड ये लाष्ट पेंट इसका मतला आई मने मैंने पाउंड माने पाया यह रास्ट पेंट प्रेंट होया हुआ कलं मैंने ये फिर दूब स्वाज हुआ तो यह पाया है अच्छाए कहे दिजिए कि मैं यह क्वाओ तो यह इनी कलम पाया तो अब देखिए इसमें ये सब्जेक्ट आ गया और ये कर्म अबलब कि आता ही में की वर्ब आ गया तो जिस सेंटेंस में ये सब्जेक्ट हो और ये वर्ब तो हमें समझ लेना चाहिए कि ये वर्ब की सेंपल सेंटेंस में है अब हमारा सेंपल सेंटेंस बढ गया अब अगला एक जाम पर देखे जिसे माल लेजी लिखा है यह निकी दिस इज दिस इज दिस इज रोज दिस इज यह रोज पहला अब दूसरा वागे दिया गया है क्या दिया गया है इट इज फेड़ेड अब एका बनावरेका सेमपल सेंटेंस वो भी पास्ट पार्टिसिपल का प्रियूप करके सेंपल सेंटेंस बनाना रहें क्या यह रोल इसमें रगे गारा पहले समय दिक इसका मतला इसकर इसमें यह रोल कब लखार एंगे इन दोनों वाकियों को हम एक पास पार्टिसिपल का प्रियुकर के एक सेंपल सेंटेंस बनाएंगे तब जब पहले वाकिय का आपजेक्ट यह हो वो दूसरे वाकिय में सब्जेक्ट के रूम में आया हो जैसे उसमाने या इजमाने है यह रोज ए गुलाब यह गुलाब है इट फेड़ है यह मुझाया हुआ है यह क्या में यह का है यही रोज, यही गुलाब, यही इत जो है, यही गुलाब के लिए कहा गया है, और इत फेड़र मुझाया हुआ है, क्या मुझाया हुआ है, यही मुझाया भी यही गुलाब के विशने कहा गया है, इत जो है, यही इसी गुलाब के लिए कहा गया है, इत पानी यहा, अर्था अब हमें पता चल गया पहले वाकिषा आपजिक जो है वह दूसरे वाकिष में सब्जिट के रूर में आया है अगर इज के आगे रूर में लिख तो हमें समझे लेना चाहिए कि दूसरा वाकिष में दिया गया है अगर इज के आगे रूर में और पर इस तो हमें समय लेना चाहिए वाक के वह वह पैसिक वाइस में है दूसरी सब्जिट क्या है दूसरे वाक में जो है पहले वाक के आपजेक्ट की चार्चा बही हो जैसे दूसरा वाक यहीं है अब पहले वाक्त के अब्जिक्त यह है यह फेड़न मत कि मुझाया हुआ हुआ है यही दूसरे वात में मत यह इनि इसी पहले वाक्त में आप्जिक्त है इसी की चाचा यहां से ले करके यहां तक हुई है तो अब हमें समय दीना चाहिए कि इन दोनों वाक्यों को हम 5 पार्टीसिपर काप्रियों करके हम एक सेंपल सेंट्यनस बनाएंगे लेकिन कैसे बनाएंगे देखेए एक सेंपल सेंट्यनस हमें बनाना है एक simple sentence बनाना है तो आप ऐसे बनाएगे हमने कहाँ आप देखें फेयरीन मीनस होता है नुझाया हुआ तो क्या चीज़ी नुझाया हुआ है एक खुलाब तो हमने कहा कि यहां जिसकी चार्चा हुई है इसको लें जाकर के उसी के पहले हम लेख देंगे तो हमारा पार्च पार्टिसिपल का प्रेव करके हमारा सेंपल सेंटेंस बन जाएगा इस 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 इज अब यह फेडर सब जो है यह किस फेडर मीस होता है मुझाया हुआ क्या चीजिक हो जाया हुआ एक गुलाब यह रोज तो मतब यह उसी के जिसके भी सब्सक्राइब उसी के बदल में ले जाकर उठाके देंगे यह इसको उठाएंगे ले जाकर कि ए और रोज के बीच में हम लेख देंगे यह फेडर रोज यह यह एक मुझाया हुआ बुलाब इज मने है यह एक मुझाया हुआ बुलाब है तो अब लेकिए सिंपल सेंटेंस का मतलब क्या होथा है सेंपल सेंटेंस का मतलब होता है उसमें यह करता हो यह कहीं क्रिया हो आई से वाकितों हम सिंपल सेंटेंस कहते हैं तो अब देखिए जाहें कर दिए दिस लिए रोज यह एक गुलाब है इटी फेड़र वह मुझाया हुआ है अचाहें जो कहने जिए कि यह एक मुझाया हुआ गुलाब है इसको ऐसे भी कह सकते हो देखें एक इकजाब पर हम और देखिए कि यह कहिने का मतलब यह है कि अगर पास्ट पार्टिसिपल का प्रयोग करके अगर एक सेंपल सेंटेंस बनाना है अगर जो दो वाट दो सेंटेंस दिया गया है अगर यह तीनों सर्ट उसमें दिखाई दे तभी उसको पास्ट पार्टिसिपल का प्रयोग करके एक सेंपल बन अगर यह तीनों सर्टें अगर नहीं दिखाई लेती हैं तो वह पास्ट पार्टिसिपल का प्रियू करके हम एक सिंपल सेंटेंस नहीं बना सकते हैं तो अब देखें जाम पर अगला मताराने देख लिजिए जैसे मान लिजिए हैं आई माने माने सा माने देखा ए गवाय ए गड़का माने ये गड़का देखा दूसरे वाक में क्या है ही माने वहां है, वाज परेखें वाज वाज बाॉदेट zero ही वाज बाॉदेट बाउद्ड ने सोता है गड़ाय यहने की आय को manger मैं नहीं नड़का देखा ही वाज बाउंडेड वाज घायल हुआ था यह नहीं कहिने का मतलद अब इसको हमें इन दोनों सेंटेंस को जोड़कर हमें एक सेंपल सेंटेंस बनाना है तो अब उपर हम लिए है पास्ट पार्टिसिपल का प्रियों करके एक सेंपल सेंटेंस बनाना तो क्या है पास्ट पार्टिसिपल का प्रियों करके एक सेंपल सेंटेंस इन दोनों में हम बना सकते हैं कहने का मताहम देखेंगे क्या पीनोसद पुरी है पहली बात तो ये है अगर इसको हमें पास्थ पार्टि सिपल का प्रेयो करके अगरिसेंपल सेंटेंस बनाना है तो पहले देखिए क्या पहले वड का आपजिक्त जो है ये दूसरे वाक्य में करता की रूब में आया है जैसे आई साय को आए माई ने एक लड़का देखा माई ने एक लड़के को देखा लड़का देखा ही माने वह बाउंडेड वाधाय था वाधाय तो गया है यानि कि यह वोई वही लड़के को देखा ही माने वह अर्था यह वाधाय इसका मतलब यह वहाधाय जो पहले वाध में जो यह आपजेक्ट है यह दूसरे वाध में देखे सब्जेक्ट के रूम में आया है इसका मतलब यही एवाय ज worship जो है प्रूलावन की रूम में आया है इसका मतलब जो पहले वाइक में इन तो सब्लम में आया है इैन पाइला है अब दूसरी बात क्या है दूसरी वात है कि Вाइस में है है अगे देखना अगर इसार पूरी है तो दूसरा था में मर जानेंगे कैसे 592 है कि दूसरे होगा नहां हैं'M तो इस ही के आगे लिखा होना चाहिए अगर लिखा है तो 50 20 में है जिसे स्मिवाज लिखा है जिसके आगे पाउंडेट लिखा है ये क्लिए लगार आगे तो अब इसका मतलब दूसरा वाग जो है ये तीसरी सर्द क्या है कि यह दूसरा वाक क्या है उसमें पहले वाक के आपजब की ही चार्चा हुई हो जैसे मतलब माय ने एक लड़का देखा वह घायल हुआ वह मींस एब वाय वाय पाउंडेट घायल हुआ है यह कौन घायल हुआ है यह वही लड़का घायल हुआ है मतलब दूसरे सेंटेंस में पहले पहले सेंटेंस में जो आपजब दिया गया है इसी की चार्चा यहां से यहां तक हुई है जट मारे सामने कभी ऐसी सीन आती है कि पहले वाज़ का ज़ो आपजेक्ट हो दूसरे वाज़ में में हो पहले वाज़ में पहले वाज़ के लोज है इसी की चर्चा दूसरे वात में यहां से लेकर के यहां तक भी हो तो समझ लेना कि आईसे दोरों आखियों को हम 5 पार्टिसिपल काभ्यों करके एक सेंपल सेंटेंस बनाएंगी अब देखी अब सेंपल सेंटेंस कैसे बनाएंगी भी सेंपल सेंटेंस एए इसे अए अब यहां ही वार्ट ना इसमें का संप्जट्च लिखेंगे दूसरे वाट का ना दूसरे वाट की हम ग्रशाय नहीं और उखेंगे अध्यूर है किसा किया था करके हम इ safest जो गड़का घाय था जो घाय वो उसी के बगल मिले जाकर लिख दीजिए भाई बाउंडड घाय कौन घाय ही वह कौन वह गवाय गड़का घाय था इसका मतल इस बाउंडड को हम इसी बगल में लिख देंगी तो यह आई आई साइए बाउंडड इसका मतला चाहिए आई साइए आज देखा वह भाउंडड वह भाई हुआ था अचलिक देजिए माइन ए यह गवाय देजिए यह यह निकि कि ए और वाई को बीच में हम बाउंडड लिखेंगे तो मैंने एक घायर लड़का को देखा मैंने एक घायर लड़का को देखा तो चाहिए कहें दीजे अब यह सेंपल सेंटेस हमारा बंध्याशों की इसमें एक सब्जेप्ट है और इसमें एक वर्व है आइसे वाट को हम क्या कहते हैं सेंपल सेंटेस लेकिन है यहां तो यह फिए वर्व और यहां प्रिया लेकिन इसको अंब लेकर बगन लेखेंगे यह बगनल के प्रिया नहीं हमारा अग्जेक्टीव का कारका है आइजेक्टिव हो गया अब यह जब हम बाउंडेड को उधा करके गवाय के बगल दिए यह तो इसकी यह तर्फार्म है लेकिन यहां यह आइजेक्टिव बन गया कि यह आई सा यह बाउंडेड गवाय माईनी यह घायर लड़का को देखा जैसे एक वाट के नौर देते हैं देखें जैसे मान लीजिए लिखा है कि इसमें लिखा है कि चलिए ही ही माने उसने या वह समाने देखा यह हाउस उसने यह घर देखा वह यह घर देखा दूसरा वाक्य है आघए ईड़ अब सिलिए बीयु आर या टी फारें ए वार बार्ड जलते यह ज़ुआ वे उसने यह खाने ही माने उसने समाने देखा यह हाउस यह घर धी वाल बड जलते हैं म्यात्यां मंगा है हाउस अधाद यह नहीं कहने का मतला अब क्या इस दोनों इन दोनों वाक्यों को जोड़कर हमें यह पाश्क पार्टिसिपर का प्रियों करें कि अगर वह तीन सर्थे हैं तो तो हम इसमें का यूज करेंगे अगर नहीं पूरा है तो देखेंगे रहो को सा नियम लगेगा फिर उससे हम लोड़कर की एक सिंपल बनाएंगे तो पारेट को हम बता रहेंगे पास्क पार्टिसिपर का प्रियों करें एक सिंपल से बनाना तो अब देखिए ही सा ए हावस उसनी यह घर देखा इट वाल बर जला हुआ हन्या जो इसनी घर देखा वह जया है हुआ है यहिंक्ते रहें आते हैं हमारा हावस मींज Mid वह हावस वावस जला हुआ है मैं कि अब यहां आह लिखा आज भी यू आर्न। जला हुआ जो उसने घर को देखा था वो घर क्या था जला हुआ था आप दूसरा वाग हमारा पाइसिक वाइस में है दूसरा वाग क्या है इसी की चार्चा यहां कर्कि यहां का भूई हो जैसे हाउस यहां इंट इसे हाउस के लिए ता गया है तो इस मतलब इसमें काम सब यह नहीं कि इसको हम सहाइक लिए रहते हैं अब यही हमक्यों लिखेंगे ओर भी इसको कहाने जाकर लिखेंगे बर्ट मिम्स जला हुआ अब जो जी जला हुआ था उसी के बागर भी तो चीज़ जला हुआ लिख दीजिए तो हमारा दो जाएगा सेंपल सेंटेंस तो यहीं कि सेंपल सेंटेंस अब सेंपल सेंटेंस हमें बनाना है यह ही सा यह और हाउस के बीच में हम क्या निखेंगे यह देखी यह बर्ण हाउस यह जला हुआ उसनी यह जला हुआ घर यह था अब यह बर्ण जो है यह अब ये अड्यक्तिव का कार कर रहा है है अब देखिये इसमें करता हुए है और सुमार एक से बन गया एक हम उसी हम के हम बता रहे हैं देख लीजिए लास्ट ये से मान दीजिए पहला वाद कि है ही है ये चेयर उसके पास एक पुर्सी थी अग दूसरे वाद में है इट वाज ब्रोकें वाद कुटी रुए थी यह उसके पास एक पुर्सी थी इट वाज ब्रोकें वाद तूटी हुए थी अब देखें अब कि सेंपल सेंपल वातियों को जोड़कर हमें इस सेंपल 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 को जोड़कर बनाने के लिए कहें दिया जाएगा तो अगर इसमें पास पार्टिसिपर का प्रयोग अगर होता होगा तो उसमें फिर यह तीन सर्थ दिखाई देता होगा जैसे ही है यह यह उसके पास एक कुर्सी थी इन वाज ब्रोकें वह हूटी हुई थी यह नहीं कहने का मबला यह चेयर इनी पहले वाक में आप हेट पहले वाछट का है है यह सब्जड़ के रूम होना चाही मतना कि उसके पास एक पुरसी दी इड़ माने वहाँ भाग गोगें तेजी वहाँ कुम दूटि सम्धार कोर्ट तोटी होई निया है यहीं मतलब आगे इट का लिया है है एक और अधाय मैंके टूटी थी एक उतसे कहां किया टूटी पाइले वाख जो आप सिक हाई उसी हुए दूसरे वात में यहां से लेकर किया व्ण हुआ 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 है अगर आइसा सब्सक्राइब अगर मिलता है तो समझ लेना उसको पास्ट पार्टिसिपर से ही जोड़कर एक सेंपल सेंटेस बनाईएगा कैसे बनाएंगे सेंपल सेंटेस कैसे बनाएंगे अब एक हमने कहा है जो पैसी वहाइस में है उसका तो ना तो हम सब्जेक लिखे ना तो हम helping work लिखेंगे यह तो रहीत है अब तीसरा जो बचा हुआ है यह जो बचा हुआ है इसको हम ले जाकर के हम किसके बगर में लिखेंगे बाई यह कहरा है तूटी हुई तो आप यह ब्रोकन जो है इसी चेयर के बगर में लिख देंगे जो चीज पुटब वहां जिसके भी सरी बता रहा है जिसे भाई बाद लीजिए अगर कोई आधी है किसी आधी की बडाई करता है तो लोग क्या करेंगे ऐसा है तो यह सग्या तो जाओ नहीं लगी यहीं तो कहेंगे बोलिए तुवही यह ब्रोकेन इनसे क्या होता है टूट क्या चीज़ कुटी हुई कूरसी इससे कहले साथ जाओ कूरसी बलंग वही जाओ यह जो है यह है यह है यह अब यह चेर की बीच में यह हम क्या लिए देंगे ब्रोके ब्रोके चेर यह निकि उसके पास एक कूरसी हुई कूरसी थी चाहिए पैंदी इसके पास एक कूरसी थी तो अधू की एक सब्जेक लिए आये वर दिए एक सब्जेक लिए वर अगर हो जाए तो हमारा क्या हो गया सेंपर सेंटेंस रिया और लाश्ट के वाले चांपर हम दोगा रहे हैं जो इससे हटके हैं जैसे आई माने माई ने सामा ने देखा एक डेड़ गुआ है माई ने एक मिल्ट मिल्ट मरे वी रड़के को देखा माई ने जिस रड़के को देखा वो मरा वबा था इसका मदर गया है दूसरे वाज में क्या है यानि कि ही वाज कवर्ड ही वाज कवर्ड धका रहा था किस से बीद ये वाइट क्लूद सफेद कपड़े से वाज सफेद कपड़े से धका रहा था लास्ट है throw है समझ लीजिए बहुत थठी नहीं है अब इसे इसमें वाज दू आ आगे के एक सब्द था इसको लेजा करके हम उसी के बादल में लेकिन अगर वाज के आगे एक सब्दों का एक सम्मू हो तो हम उसको क्या करते हैं जो हम उसको पहले लेखते हैं उसको आगे लिखेंगे कैसे एक वाज में जान लेजे जब एनिकी जो पाइसिंग वाइस में दिया गया हो उसमें एक सब्दों का एक समू है इसको हम जाने के जिससे आई माहिने माहिने सामा ने देखा है एक वाले लड़के को लड़का को देखा ही माने वा ही मींस वही एक देट वाए तो कि आया है ही आया है वह वाजब का ये वाइस क्लोथ हूआ सब्सक्राइल होज्ज शपयत कपड़े से ए सफेद कपड़े से डहका हुआ था ते नी क्या वो लड़का जो रड़का मरा हुआ उसने देखा वो एक सफेद कपड़े से धका हुआ था तो कहेंगे का मतलब कि क्या इन तोनों वाक्यों को पास्ट पार्टिसिपल का प्रियों करके एक सेंपल सेंटेंस हम बना सकते हैं तो इसमें वही तीन सब्सक्राइब यह को पाइले वांगे ऐस वांगे का आप्जेक्ट जो है वह दूसरे वांगे सब्जेक्ट के रूप में आया है यही और जो देखें यह आ गपार्ड का यह सफेद कपड़े से धका हुआ को एक सफेध कपड़े से धका हुआ क्या धका हुआ वहाई जो एक विफटक लड़का था इसी के बारे में यह जाए यही कहने कामक्लब जब कभी इसी सेन आवा है जो पहले वाकिका आब्जेक्ट उसी के विसाइग में दूसरे वाक्त में यहां Σे ले कर पूरे आखळी fan इसी की चार्चा हुई हो के वह इसकी जचा नहीं केवल पहले वाट में जो अमजिक्ट है इसकी चर्चा जो है दूसरे वाख में यहां से लेकर के यहां तक केवल वूसी ुपय चार्चा होई है तो समझे लेना आईसे दोनों वाकियों को हम क्या करते हैं उसको पास्ट पार्टिसिपल का प्रेव करके एक सेंपल सेंटेंस बनाते हैं कर दो है अईसे दोसरे बाद में जो वाज के आगी जो लिखा है यह सब्तों का नहीं यह यह एक से अधी सब्सक्राइब का सम्मूं है यह पूरे ग्रेज के लिए आया है तो आइसे वाकिपो हम जब सेंपर सेंटेस बनाते हैं तो पहले वाकिपो हम जियों करते हों आइसे हम उतार लेगे आइसा आइसा ए डेड़ बॉय अब पहला वाक पहले पुरा उतार लिए जो दूसरे वाकिपो हमने कहा दूसरे वाकिप में जो सब्जेक है उसको नहीं लिखते हैं दूसरे वाकिप में जो यह सब्जेक है यह भाइसो नहीं लिखते हैं अब उसके आगे जो का checked है उसको हम लाते पहले लाते लाते थे का उसके पाहले लिखते ते जब एक सब्ज में था लेकिन जब वो कई सब्दों का है पूरे कई सब्दों का समूव है या एक प्रेज के रूम में है तो उसको हम पहले वागी को जो करते हो पूरा उतारने के बार अब यहीं कि हम पूरा उसको हम इसी के आयू उतार देंगे यहीं कि कवर्ड विद ये हुआइट प्लोथ यहीं कहीने का मतला हम हमारा बन गया सेंप्द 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 आई साये ये डेट वाई कवर्ड वीद ये मद नाइ माईने एक सफेद कपड़े से बीद माने से एक सफेद कपड़े से कवार्ड माने धका हुआ एक गेड़ वार एक मिर्तक लड़का सा माने देखा एक मतलत माने एक सफेद कपड़े से धका हुआ एक मिर्तक लड़का को देखा चाहिए तरस कहते हैं आई साय गेड़ वार माने एक मिर्तक लड़के को देखा एक सफेद कपड़े से धका हुआ एक मिर्तक लड़के को देखा यह है तो आज हम बता रहे थे पास्ट पार्टिसिपल का प्रियोग करके हम एक सेंपल सेंट्यंस कैसे बनाते हैं माल लीजिए किसी ने पूछ लिया कहो हम कैसे जाने कि जैसे दो वाक्य दिया गया है इन दोनों वाक्यों को हमको पास्ट पार्टिसिपल का प्रियोग करके एक सेंपल सेंट्यंस बनाना है या हम पश्चान नहीं पाएं यह नहीं जान पाते हैं कि इसको हम पार्टिसिपल से हम पार्टिसिपल में एक प्रियोग करके एक सेंपल सेंट्यंस बनाना है तो जो दो वाक्यों दिये रहेंगे उसमें आपको यह देखना है कि क्या पहले वाक्यों का जो आपजेक्ट है क्या वो दूसरे वाक्यों में सब्जेक्ट के रूम में आया है अगर आया है तो एक सर्थ हमारी पूर्यों है आग दूसरा यह देखिए, जो हमारा दूसरा वाग की है, क्या वो 20 वाइस में है? अगर कुछ बच्चे कहते होंगे कि मतलब हम 20 वाइस नहीं पहिचान पाते हैं कि वाग अटि वाइस में है, 20 वाइस में है, तो हमने कहा इज आर एम वाज बेर इसके आगे क्रिया के फ़र फ़र लिखा हो तो हमें समझ देना चाहिए वाख 25 पूरी हो इक सर्थ एक सर्थ उसमें और आपको दिखाई दे दूसरे वाख में शुनू से लेकर आखरी तक जतना लिखा हो उसमें पूरे दुसरे वाक में केवर पहले वाक के आपज़प्र की ही चर्चा हुई हो आईसे दोनों वाक्यों को हमेशा समझ लीजिएगा पास्ट पाडिसिपल का प्रयोग करके एक सेंपल सेंटेंस बनाईएगा आप अगले वीडियो में हम फिर मिलेंगे जय हिंद जय भाद